उत्तरप्रदेश के बलिया में मानवता को शमसार कर देने वाला एक संसनी खेज मामला सामने आया है शहर कोतवालिक शेत्र में पांच वर्ष की एक मासूम घिरौनी हरकत का शिकार हुई है हैरान करने वाली बात ये है कि तीनों आरोपी नावालिक हैं जिन में से एक महज छे वर्ष का है वहीं स्पी विकरांथवीर ने बताया कि कोतवाली थारान तरकत एक महले के रहने वाली महिला के द्वारा शिकायत की गई कि 16 अक्टूबर को उसकी 5 साल की नाबालिक बच्ची के साथ उसके ही दो किरायदारों के तीन बच्चों ने मिलकर गलत काम किया है आरोपियों ने एक की उम्र महस 6 वर्ष की बताई है जबकि दूसरा 13 और 13 सबसे बड़ा 16 वर्ष का है उन्होंने बताया कि संबन में ततकाल मुकदमा दर्ज कर लिया गया एस्पी ने कहा कि फॉरंसिक टीम के साथ मैंने भी घटनास्थल का नेरिक्षन किया है अभी साक्ष जुटाते हुए जांच की जा रही है आज थाना कुतवाली जनपत बलिया में एक वादनी के द्वारा सुचित किया गया कि परसों दिनाग 16 दर्ष को उसकी नाबालिक जो बच्ची है पांच साल की उसके साथ उनके किरादार दो किरादार के टीम बच्चों ने मिलकर गलत काम किया है इस संबन में ततकाल मुकदमा पंजिकरित कर लिया गया और मेरे द्वारा फॉरेंसिक टीम के साथ घटना स्थल का मुएना निरिक्षन कर लिया गया है फिलाल पुलिस ने बच्ची की मा की तहरीर पर मुकदमा भी दरश कर लिया है और अभी साक्ष जुटाते वे जांच की जा रहे है पंजाब के स्थी टीवी के लिए बलिया से मुकेश मिश्रा की रिपोर्ट